नमस्कार स्वागते आप सभी का तो रूबर हुए हैं बड़ी ख़बर के साथ तो हिमाचल की अर्थविवस्ता लड़ खड़ाने लगी है जिसके कान सरकार पर बड़ा संकट खड़ा हो गया है क्या ख़बर रहने वाली है विश्तित रूप से आपके समक्ष जुरूर साजा करेंगे तो आगे बढ़ने से पहले हिमाचल प्रदेश की ताज़ा ख़बरों को जाने के लिए करीपया चैनल को अभी सब्सक्राइब करें तो हिमाचल की अर्थ विवस्ता लड़ खडाने लगी अब खर्ज और मुफ्त सेवाओं में कटवती की त्यारी पांच कोड केसों से दवाब में सरकार कर्ज की बेसाखी से आगे बढ़ रही हिमाचल सरकार की आर्थिक मोर्चे पर मुश्कले बढ़ती जा रही है एक तरफ केंदर ने हिमाचल की करज सीमा 5,500 क्रोड रुपे घटा दिये वहीं दुसरी तरफ हिमाचल हाई कोड में चल रहे 5 मामले सरकार के गले की फांस बन गए यह मामले नई वेतनायो केरियर द्यानिक वेतन भोगियों के भुकतान अनुबंद अबधी की पैंचन और अनुबंद के बाद मिलने वारी वरिस्ता से जुड़े हैं कोड ने इन पांचों मामलों में करमचारियों और पैंचनरों को क्रोडो रुपे का भुकतान सुनिचित करने को कहा है कई मामलों में कोड ने सरकार को सक्त ठीपनी और चेताबनी भी दी है इससे सरकार और खासकर वित प्रबंदन देख रहे अधिकारी दवामे है कोट की फटकार के बाद अब सरकार की रिसोर्स मोबलाईजिशन कमेटे भी आये के संसाध बढ़ाने और खर्चों में कटोती करने के लिए सक्री हो गई है वहीं टी डवल सी मंत्री राजेश धर्माणी ने कहा कि जब कांगरेस सत्ता में आयी थी तब राजेश पर 80,000 क्रोड रुपे से अधीका कर्ज था सरकार पर कर्मचारियों की 10,000 क्रोड रुपे की देंदारी है इसलिए सरकार को और थविवस्ता को पटरी पर लाने के लिए कुछ कड़े फैंस ले लेने होंगे इसके लाबा परदेश की पूरा बीजेपी सरकार ने सबी कर्मचारियों पैंचनरों को जनवरी 2016 से नए वेतनमान के लापतों दे दिये मगर इसका एरिर अभी भी बकाया पड़ा है दिसंबर 2022 में विधानसवा चुनाप से पहले 30-40 अजार रुपे की एरिर के किष्ट जरूर दी गई है मगर यह उंट के मुहों में जीरा समान है कई कर्मचारियों वो पैंचनर का 3-4 लाख रुपे से भी जादा का एरिर बकाया है जिसका कर्मचारी पैंचनर बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं तो कुल मिलाकर यह रही बड़ी खबर की हिमाचल प्रदीश की आर्थिक सेहत बिगड़ती जा रही है जिसके कान हिमाचल सरकार को भी अब कड़े फैंस ले लेने पड़ेंगे तो जिसका जो भार है आम लोगों पर पड़ेगा तो अभी के लिए यह रही बड़ी खबर तो प्रदीश की ताज़ा खबरों को जानने के लिए करीपयाच चैनल को अभी सब्सक्राइब करें धन्यवाद